Hi, my name is Milap Gupta and you are watching me on my YouTube channel English with Milap. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे सेंटेंसेस जिनमें डब्ल्यू एच फैमिली का यूज़ होता है। बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं कि प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर की कैटेगरी वन या टू के सेंटेंसेस को कैसे पहचानें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और बहुत धीरे धीरे इन सेंटेंसेस को बना के देखेंगे और समझेंगे कैसे हम ये एनालाइज करें कि सामने वाला सेंटेंस वो डब्ल्यू एच फैमिली का है या नहीं है। तो देखिए, सबसे पहला सेंटेंस देखिए, आपके पास क्या है। ये सेंटेंसेस कौन से हैं? क्या उसके पास कार थी? क्या रोहन के कमरे में खिड़कियां थी? उसकी जेब में कितने पैसे होंगे? कितने आपके कितने भाई बहन हैं? इसे कैसे बोलेंगे? क्या तुम वहां होंगे? ऐसे सेंटेंसेस को, और साथ में ये देखिए उसके पास क्या क्या था, ऐसे सेंटेंसेस को क्या बोलते हैं। ये सभी सेंटेंसेस जो आप देख रहे हैं दोस्तों, ये simple sentences की कैटेगरी में आते हैं। अब यहां पर यह समझना है कि ये प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में से कौन से सेंटेंस हैं। प्लस ये भी समझना है कि अगर प्रेजेंट का है तो कैटेगरी वन या कैटेगरी टू का है। अगर आप कैटेगरी वन और कैटेगरी टू के सेंटेंसेस को नहीं जानते तो आप मेरी वीडियो की प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पे देखिए, मैंने सभी वीडियोस एक एक करके टारगेट की थी आप लोगों के लिए, उनको बनाया है, आप उनको देखिए, वो डेवलप की गई हैं सिर्फ आपको इम्प्रूव, आपकी इंग्लिश को इम्प्रूव करने के लिए। आप उनको देख सकते हैं और बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। तो चलिए पहले सेंटेंस को अटेम्प्ट करके देखते हैं। लिखा है आपके पास क्या है। अब यहां पर सबसे पहले एक चीज देखिए, है, यानी कि ये एक present tense है। कौन सा टेंस है? ये एक present tense है। ये तो क्लियर हो गया। अब हमें ये देखना है कि प्रेजेंट की कैटेगरी वन का है या कैटेगरी टू का है। कैटेगरी वन की पहचान क्या होती है? है, हूं, है, हो। और कैटेगरी टू में आता है पास है, राइट, या फिर आएगा में है, किसी चीज के अंदर कोई चीज है, किसी चीज में कोई चीज है। जैसे मैं बोलूं मार्कर में इंक है, ऐसे सेंटेंसेस। या फिर भाई बहन है, मैं बोलूं मेरे दो भाई हैं, उसकी दो बहनें हैं। तो क्या आपको यहां पर कोई कैटेगरी टू का कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है? हाँ दिख रहा है, पास है, यानी कि ये प्रेजेंट का कैटेगरी टू का सेंटेंस है। तो इसको इंग्लिश में कैसे कन्वर्ट करेंगे? सबसे पहले यहां पर आप देखिए लिखा हुआ है क्या, क्या की इंग्लिश क्या होती है? व्हाट। एक और बात आपको समझनी है, ये डब्ल्यू एच फैमिली है या नहीं है, इसको आप ऐसे समझ सकते हैं। सेंटेंस को पढ़िए और उसका आंसर दीजिए। अगर आंसर यस और नो में, दोबारा बोलूं, अगर सेंटेंस का आंसर यानी कि क्वेश्चन का आंसर यस या नो में आप दे सकते हैं तो उसमें डब्ल्यू एच फैमिली को अप्लाई मत कीजिए। शुरू करें। देखिए आपके पास क्या है, क्या मैं इसका आंसर हाँ या ना में दे सकता हूं? नहीं दे सकता, यानी कि it is a part of W H family. तो क्या के लिए क्या इंग्लिश लगाएंगे? सबसे पहले हम क्या के लिए लगाएंगे? व्हाट। तो हमने यहां पे लिखा व्हाट।
उसके बाद पास है, यानी कि प्रेजेंट की कैटेगरी टू का सेंटेंस जिसमें हम हैज have का यूज करते हैं। जब हम इसका इंटरेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे, क्योंकि ये एक प्रश्नवाचक है, तो इंटरेगेटिव बनाने के लिए हमें क्या लगाना पड़ता है, डू या डज का यूज करते हैं। तो हम क्या बोलेंगे, आपके पास क्या है, what do you, क्योंकि सब्जेक्ट कौन है वो जिसके पास क्या है, आप, आपके पास। तो व्हाट डू यू एंड उसके बाद हम यहां पे लगाएंगे have, what do you have, आपके पास क्या है। इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, क्या उसके पास कार थी? थी यानी कि पास्ट टेंस है, ये तो क्लियर हो गया। अब यहां पर देखिए क्या लिखा है, पास थी, पास था, पास थी, पास थे। जैसे मैं बोलूं मेरे पास गाड़ियां थी, उसके पास पैसे थे, ऐसे सेंटेंसेस को हम बोलते हैं पास्ट की कैटेगरी टू का सेंटेंस। तो अब इस सेंटेंस का कैसे बनाएंगे, क्या इसका आंसर आप हाँ या ना में दे सकते हो? क्या उसके पास कार थी? हाँ थी। क्या उसके पास कार थी? ना, नहीं थी। तो ऐसे सेंटेंसेस का आंसर आप हाँ या ना में दे सकते हैं, यानी कि इसमें डब्ल्यू एच फैमिली तो है नहीं। तो फिर हेल्पिंग वर्ब क्या होगी, ये जो मेन वर्ब है वो क्या है, पास थी। हम यहाँ पर हैड और अगर इसका इंटरेगेटिव बनाना हो तो डिड और हैव का यूज करते हैं। तो यहाँ पे डिड को सेंटेंस को बाहर लाएंगे, डिड से सेंटेंस को बनाएंगे। क्या उसके पास कार थी, तो पहले लगाएंगे हम यहाँ पर सेंटेंस के लिए डिड। अब उसके पास, किसके पास, उसके पास, तो सब्जेक्ट लगाएंगे डिड के बाद, डिड ही, और उसके बाद हम लगाएंगे हैव, डिड ही हैव और कार, कार एक है तो did he have a car, क्या उसके पास कार थी। इस तरह से आप इस सेंटेंस को फ्रेम कर सकते हैं। क्या उसके पास कार थी, did he have a car, did he have a car, इस तरह से आप बनाएंगे। ओके, नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं। क्या रोहन के कमरे में, और एक बात बताऊं, ये जो सेंटेंस मैं करवाने वाला हूं ना बड़ा इंटरेस्टिंग है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, इसमें आपको नॉलेज और बढ़ेगी, इंप्रूव होगी। क्या रोहन के कमरे में खिड़कियां थीं? अब देखिए यहां पर क्या लिखा है, थी, यानी कि पास्ट टेंस है। अच्छा, में थी, किसी चीज में कोई चीज थी, जैसे मैं बोलूं, मेरे मार्कर में इंक थी, मैं बोलूं आपके मोबाइल में सॉन्ग्स थे, तो किसी चीज के अंदर किसी चीज के होने की बात हो रही है। तो ऐसे सेंटेंसेस जो है वो कैटेगरी टू के होते हैं। तो पास्ट की कैटेगरी टू में थी, राइट। आप बहुत अच्छे से रिलेट कर पाएंगे इस वीडियो से अगर आपने सभी कैटेगरीज की वीडियोस प्लेलिस्ट में जाकर अभी देख ली तो आप बहुत अच्छे इंग्लिश बोल पाएंगे। में थी, तो ये हमारा पास्ट की कैटेगरी टू का सेंटेंस है। बट क्या इसका आंसर हम हाँ या ना में दे सकते हैं? दे सकते हैं। क्या लगा हुआ है, क्या रोहन के कमरे में खिड़कियां थी? ना। क्या रोहन के कमरे में खिड़कियां थी? हाँ। तो ऐसे हाँ ना में आंसर आप दे रहे हो, तो इसका मतलब है डब्ल्यू एच फैमिली तो नहीं है। तो what, who, which, whose, whom and how much, how many, ये डब्ल्यू एच फैमिलीज होती है, तो इसका यूज नहीं करेंगे। सिंपल सा हमें क्या लगाना है, क्या रोहन के कमरे में खिड़कियां थी? हमारा सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट के अंदर है रोहन का कमरा, और रोहन के कमरे के अंदर ही तो खिड़कियां होने की बात हो रही है ना। तो अब इस सेंटेंस को बनाने के लिए हमें कैसे बनाना है, तो यहां पर सबसे पहले आप इसे कैटेगरी टू में बनाइए। तो कैसे बनाएंगे, डिड उसके बाद हमारा सब्जेक्ट क्या है? रोहन का कमरा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे रोहन्स, डिड रोहन्स रूम, हमने लिखा डिड रोहन्स रूम। उसके बाद क्या लगाएंगे? हम लगाएंगे have. Did Rohan's room have, और फिर क्या है, क्या, क्या था कमरे में, क्या था? विंडोज। तो हम लिखेंगे विंडोज। हमारा सेंटेंस बन गया। तो एक तो इस तरीके से आप इस सेंटेंस को बना सकते हो, राइट। अच्छा, अब यहां पर थोड़ा सा एक, एक क्या हो जाता है, मैं आपसे पूछता हूं, खिड़कियां थी, सिर्फ इतना ही लिखा होता तो खिड़कियां थी तो कैसे इंग्लिश बनेगी? आपको याद होगा मैंने आपको प्रीवियस वीडियो लेक्चर्स में जिसमें पार्ट, आ, जो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर की कैटेगरीज बताई थी, उसमें मैंने बताया था ऐसे सेंटेंसेस को हम देयर से भी बना सकते हैं, देयर का यूज करके। देयर की वीडियो जरूर देख लीजिएगा। क्या रोहन के कमरे में खिड़कियां थी, ऐसे सेंटेंस को कैसे बनाएंगे? खिड़कियां थी तो हम कैसे बनाएंगे इसको? हम बनाएंगे were there, were there, were there क्या? खिड़कियां, were there windows, were there windows कहां पर? रोहन के कमरे में। और इस पार्ट को उठा के आप यहां लगा दोगे, were there windows in Rohan's, in Rohan's और रूम। आप इस तरीके से भी इस सेंटेंस को बना सकते हो। और ये बात बहुत अच्छे से, बहुत ही बेटर वे में मैंने देयर के वीडियो लेक्चर में सभी बच्चों को पढ़ाया था, बताया था, राइट। जाके देखिए, विजिट जरूर कीजिएगा। ओके, किसके पास क्या है, किसके पास क्या है। अब यहां पर क्या समझना है, सेंटेंस बड़ा इंटरेस्टिंग है। किसके पास, पहली बात तो ये नहीं पता जिसके पास है वो कौन है, यानी कि किसके की इंग्लिश क्या आनी चाहिए, किसके पास, कौन है वो जिसके पास ये क्या है, राइट। अगर मैं बोलूं किसके पास क्या है, मैं बोलूं रोहन के पास कार है, तो किसकी बात हो रही है? रोहन की। क्या है उसके पास? कार है, यानी कि प्रेजेंट की कैटेगरी टू का सेंटेंस है और क्या लगने की वजह से ये एक डब्ल्यू एच फैमिली है। लेकिन ये क्या नहीं, यहां देखिए किसके पास सवाल हो रहा है, तो ये एक डब्ल्यू एच फैमिली का सेंटेंस है। तो किसके के लिए हम क्या बोलेंगे, हम यहां पर किसके के लिए लगाएंगे हु, कौन है वो जिसके पास वो क्या है, कौन है वो जिसके पास कार है, तो हु। और उसके बाद आपको ये पता होना चाहिए कि ऐसे सेंटेंसेस जिसके अंदर हमारा सब्जेक्ट ही नहीं है, हमारे सेंटेंस में सवाल में सब्जेक्ट नहीं है, हमें नहीं पता किसके बारे में बात हो रही है, किसके पास है और क्या है, दोनों ही बातें गायब, सब्जेक्ट भी गायब, ऑब्जेक्ट भी गायब। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम इसे कैटेगरी टू में तो बनाएंगे बट रूल नंबर वन का यूज करेंगे, राइट। तो कैसे बनाएंगे, who has, Who has what, किसके पास क्या है। अब इसको अगर आपको सही से समझना है, क्योंकि आप कंफ्यूज ना हो इसीलिए यहाँ पे लिखा है व्हाट, यहाँ लिखा है हु। आपको लगेगा सर दो दो डब्ल्यू एच फैमिली लग गई, बीच में हैज लग गया, तो इसमें do does तो आया नहीं, नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इसे अफर्मेटिव के रूल के अकॉर्डिंग बनाया जाएगा, बट होगा ये इंटरेगेटिव, क्योंकि इसके अंदर हमारा सब्जेक्ट अवेलेबल नहीं है और सब्जेक्ट होना बहुत जरूरी है। और इसीलिए बार बार मैं आपको फोर्स कर रहा हूं कि आप प्लेलिस्ट में जाके सभी कैटेगरीज की वीडियोस को जरूर देखिएगा, राइट। तो ये सेंटेंस ऐसे बनेगा। अब यहां पर इसको ऐसे समझ सकते हैं, कौन? रोहन, ध्यान से देखना, ठीक है। हैज रोहन के पास है, क्या है? मैं बोलूं फुटबॉल, क्या बोलूं मैं? मैं बोलूं फुटबॉल। तो आया ना sentence, Rohan has, Rohan has football. किसके पास क्या है? रोहन के पास है। क्या है? फुटबॉल है। यानी कि इस सेंटेंस को ऐसे बनाएंगे, who has what, Rohan की जगह पे हु, फुटबॉल की जगह पे व्हाट, किसके पास क्या है, और हैज से बनेगा, इसमें do does use नहीं होगा, राइट। सेंटेंस क्लियर है। नेक्स्ट सेंटेंस देखिए, क्या तुम वहां होंगे। अच्छा एक बात आपको बता दूं मैं इस वीडियो लेक्चर के अंदर, आपने देखा यहाँ पे देर का यूज किया है, तो क्या इस देर का मतलब भी वहां है? नहीं है। इस देर का मतलब वहां नहीं है, लेकिन इस देर का मतलब वहां होगा। क्या तुम वहां होंगे? क्या तुम वहां होंगे? होगा, होगी, होंगे, फ्यूचर की कैटेगरी वन का सेंटेंस है। कैसे बनाएंगे? क्या, यानी कि इसका आंसर हम हाँ या ना में दे सकते हैं। तो क्या तुम वहां होंगे, इसके लिए हम क्या लगाते हैं? पहले लगाएंगे हम विल, उसके बाद हम लगाएंगे क्या तुम, will you, फिर लगाएंगे हम be, will you be, will you be कहां पर? There, will you be there, क्या आप वहां होंगे, will you be there. Answer हो सकता है इसका, हाँ मैं वहां होऊंगा, yes I will be there, I will not be there. इस तरह से आप इसे बना सकते हैं। ओके, बहुत ईजी था। नेक्स्ट सेंटेंस, आप कितने भाई बहन हो। ओ वाओ, क्या सेंटेंस आ गया, हो, प्रेजेंट, बट कैटेगरी कौन सी है? क्या ये प्रेजेंट कैटेगरी है? ना। आप कितने भाई बहन, भाई बहन हो, भाई बहन हो, प्रेजेंट की कैटेगरी टू का सेंटेंस, राइट। तो यहां पर इसको कैसे बनाएंगे? कितने, डब्ल्यू एच फैमिली, और आपको पता है डब्ल्यू एच फैमिली कितने, इसकी दो इंग्लिश होती है, एक होती है how much, एक होती है how many. How many का यूज आप तब कर सकते हो जब आप जो ऑब्जेक्ट है उसको गिन सकते हो, काउंट कर सकते हो, अगर वो काउंटेबल है तो। क्या भाई बहन अगर दस बीस लड़के खड़े हो, लड़कियां खड़े हो, हम उन्हें गिन सकते हैं? अगर हम उन्हें काउंट कर सकते हैं one two three four five six seven eight nine, मैं बोलूँ पांच बहनें हैं, तीन भाई हैं, काउंटिंग हुई ना। इसका मतलब है यहाँ पर हम क्या लगा सकते हैं, how many का यूज़ करेंगे। How much का यूज़ हम तब करते हैं जब हम उस चीज़ को गिन नहीं सकते। तो यहाँ पर कैसे लगाएंगे, आप कितने भाई बहन हो, तो यहाँ पर आप लगाइए How many, अब आपको पता है how many क्या करेगा, जिस चीज को आप गिन रहे हो, काउंट करने के, काउंट करने की कोशिश कर रहे हो, उसको ये जो डब्ल्यू एच फैमिली है ये अट्रैक्ट कर लेती है। तो how many भाई बहन, तो हम क्या बोलेंगे, how many brothers, how many brothers and sisters, भाई बहन, how many brothers and sisters. और उसके बाद हम हमें क्या करना है, ये प्रेजेंट की कैटेगरी टू है तो हम कैसे लगाएंगे, how many brothers and sisters, किसके बारे में बात हो रही है, किसके पास है, आप, आप कितने भाई बहन हो, आप। तो how many brothers and sisters यानी कि आपके पास कितने भाई बहन हैं, आपके कितने भाई बहन हैं, सेंस समझ में आ रही है। तो how many brothers and sisters और उसके बाद आप लगाओगे do you have, आप इसे ऐसे बना सकते हो, how many brothers and sisters do you have, right. एक वे तो ये हो गया। क्या हम इसे एक और वे में बना सकते हैं? अगर हम इस सेंटेंस के अंदर देयर का यूज करें तो यस पॉसिबल है। हम इसे प्रेजेंट की कैटेगरी वन में भी बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, आप कितने भाई बहन हो, तो हम बोलेंगे, हम इसे ऐसे भी तो बोल सकते हैं ना, देखो आपने अक्सर देखा होगा बुक्स वगैरह में, how many same वही brothers and sisters, how many brothers and sisters, right, are you, और हम इसे ऐसे भी बोल सकते हैं, how many brothers and sisters are you, आप कितने भाई बहन हैं। आप इस सेंटेंस को ऐसे भी बना सकते हैं, इसमें देयर का यूज तो नहीं हुआ लेकिन सेंटेंस को ऐसे बोला जा सकता है, how many brothers and sisters are you, आप कितने भाई बहन हो, इस तरह से भी इस वे में इसको बोला जा सकता है। नेक्स्ट, उसकी जेब में कितने पैसे होंगे। ओके, कितने, गिनने की बात किसको हो रही है, पैसों को। क्या पैसे काउंट किए जा सकते हैं? ऑब्वियसली किए जा सकते हैं, लेकिन ऐसे सेंटेंसेस के अंदर हम how much का यूज करते हैं, how much, how much money, right. तो अब हम कैसे लगाएंगे, हम ये तो नहीं बोलेंगे ना चौदह पैसे, पंद्रह पैसे, पच्चीस पैसे, इस तरह से तो नहीं बोलेंगे। तो हम इसमें लगाएंगे how much. तो उसकी जेब में कितने पैसे होंगे, तो में होंगे, में होंगे। तो ये सेंटेंस है फ्यूचर का कैटेगरी टू का सेंटेंस। तो फ्यूचर की कैटेगरी टू के सेंटेंस में हम क्या यूज करते हैं, हम यूज करते हैं will have. तो कैसे बनाएंगे, उसकी जेब में कितने, सबसे पहले कितने के लिए लगाएंगे, तो हम अपना यूज करेंगे how much. हमने लगाया how much, क्या पैसे, how much money, right, how much money और विल होंगे, में होंगे, विल उसकी जेब सब्जेक्ट है, how much money will his pocket, will his pocket, How much money will his pocket have? Will have का use. How much money will his pocket have, उसकी जेब में कितने पैसे होंगे। ओके, अब यहां पर आपको ये समझना है कि इस सेंटेंस को एक अदर वे में भी बना सकते हैं। कैसे? उसकी जेब में कितने पैसे होंगे, इसको कैसे बनाएंगे? एक तरीका और भी है, हम बोलेंगे, हम बोलेंगे how much money, how much money is there, how much money is there, how much money, क्योंकि सिंगुलर में काउंट हो रहा है तो यहाँ पे तभी तो how much लगाया ना, तो इज और देयर को हम यहाँ पर अप्लाई करेंगे, जबकि यहाँ पर देयर का मतलब क्या है, यहाँ देयर का मतलब कुछ भी नहीं है, इसका कोई भी हिंदी में सेंस नहीं निकलता, बस इसे लगाया जाता है। How much money is there, उसके बाद कहाँ पर how much money is there, उसकी जेब में। अब देखिए यहाँ पे लिखा है होंगे, तो हम यहाँ पे इज नहीं, हम यहाँ पे यूज करेंगे will there be. How much money will there be. थोड़ा सा सही लिख देता हूँ इसको मैं, ये हम इसको थोड़ा सही लिख देते हैं। How much money will there be, how much money will there be, उसकी जेब में, इसको उठाइए और वहां लिखिए उसकी जेब में, यानी कि in his, in his pocket, उसकी जेब में। How much money will there be in his pocket, उसकी जेब में कितने पैसे होंगे। इस तरह से भी आप इस सेंटेंस को बना सकते हैं। और अब आपको एक चीज समझनी है, यहां पर जो ये देयर है और इस सेंटेंस के अंदर यहां पर जो देयर का यूज करा है, इनकी कोई हिंदी नहीं है, लेकिन इस देयर का एक सेंस है जिसका मतलब होता है वहां, वहां। हेयर के लिए हम बोलते हैं यहां और देयर के लिए हम बोलते हैं वहां, राइट। नेक्स्ट सेंटेंस देखते हैं, उसके पास क्या क्या था। अब फिर आ गया पास था। पास था होने की वजह से यह है पास्ट की कैटेगरी टू का सेंटेंस जिसमें हम हैड का यूज़ करते हैं, लेकिन अगर उसमें हेल्पिंग वर्ब या मेन वर्ब निकालनी होती है तो हम हैड नहीं डिड को बाहर निकालते हैं रूल के अकॉर्डिंग। तो उसके पास क्या क्या था, क्या क्या, तो हम क्या क्या के लिए क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे what all. ये होता है क्या क्या, what all, right. What all किसके पास, उसके पास। What all did, अब उसके, उसके वो, वो यानी कि कोई लड़का या कोई लड़की, what all did he have, उसके पास क्या क्या था, what all did he have. इस तरह से आप इस सेंटेंस को बना सकते हैं। I hope दोस्तों कि आपको कम से कम मोटी मोटी चार बातें तो पता चल गई होंगी। सबसे पहले सेंटेंस की, आप सेंटेंस को पहचानिए कि वो प्रेजेंट, पास्ट या फ्यूचर में से कौन सा है।
उसके बाद आप ये देखिए वो कैटेगरी वन का है या कैटेगरी टू का है, राइट। और उसके बाद अपने आप से सवाल कीजिए, क्या आप इस सवाल का आंसर हाँ या ना में दे पाएंगे? अगर हाँ या ना में दे पाएंगे तो आपको मेन वर्ब को सेंटेंस के बाहर रखना है रूल के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर आप किसी सवाल का जवाब हाँ या ना में नहीं दे सकते, वहाँ डब्ल्यू एच फैमिली को अप्लाई कीजिए, राइट। मेरी next video W H family के ऊपर बहुत जल्द आने वाली है, जिसमें मैं एक एक करके सभी डब्ल्यू एच फैमिलीज़ को सही से करके दिखाऊंगा, साथ में ये भी बताऊंगा इनके आंसर्स कैसे देते हैं, राइट। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कराए तो सब्सक्राइब का बटन दबा के बगल में बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर लेना, ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फोन पर टाइम टू टाइम आती रहे, राइट। बहुत जल्द मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। Thank you very much, have a good day.